नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके एन॰ एन॰ क्लासेस में और मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ फॉरेस्ट गार्ड भर्ती परीक्षा से संबंधित लेटेस्ट न्यूज। देखिए दोस्तों, 16 तारीख को पेपर हो गया है और उस दिन से लेकर ये चर्चा में है। क्यों चर्चा में है? क्योंकि पेपर लीक हो गया है। अब किसने पेपर लीक किया है उसके बारे में हम जानेंगे। तो देखिए, ये जो पेपर जो लीक किया गया है उसके बारे में ये आर्टिकल आया है यहाँ पे न्यूज़पेपर में। तो देखिए, फॉरेस्ट गार्ड भर्ती परीक्षा का पेपर लीक करने के आरोप में पुलिस ने रुड़की के नारसन स्थित कोचिंग सेंटर संचालक समेत दो पर मुकदमा दर्ज कर लिया है। यानी कोचिंग सेंटर का संचालक है, उन्होंने पेपर को जो है यहाँ पे लीक करवाया। फिर है C O S T Ankush Mishra ने बताया कि स्पेशल टास्क फोर्स को सूचना मिली कि 16 फरवरी को हुई फॉरेस्ट गार्ड भर्ती परीक्षा का पेपर एक गिरोह ने लीक कर दिया है। यानी कि पूरा इनकी एक टीम है जो पेपर को क्या कर रही है, लीक कर रही है। उसके बाद कुछ लोगों को पैसे दिए, कुछ लोगों से पैसे लिए जा रहे हैं 8-10 लाख रुपए, फिर उनको उपलब्ध कराए जा रहे हैं, जो कि एक बहुत ही अप्रिय घटना है और बेरोजगारों के भविष्य के साथ एक खिलवाड़ भी है। अब आगे जान लेते हैं। देखिए, इसमें Ojasv career career coaching centre Gurukul Narsan के संचालक मुकेश सैनी का नाम सामने आ रहा है। आरोप है कि उसने पेपर को लीक कर परीक्षा दे रहे अभ्यर्थियों को मोबाइल से उत्तर बताए। उन्होंने बताया कि इस मामले में मुकेश सैनी के साथ ही उसके परिचित पंकज के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। उस पर पौड़ी में भी परीक्षा में धांधली का आरोप है। मुकेश पर पहले भी सरकारी पदों की भर्ती में प्रश्न पत्र लीक कराने के संबंध में केस दर्ज है। तो देखिए, पेपर तो लीक हो चुका है, ये कन्फर्म है। अब पेपर लीक हुआ है, अब ऐसा तो नहीं है कि अब पेपर लीक हुआ तो पेपर दोबारा नहीं होगा, तो कंफर्म पेपर भी दोबारा होगा। क्योंकि देखिए, ये बेरोज़गारों के साथ एक बहुत बड़ी, इनके भविष्य के साथ एक बहुत बड़ा खिलवाड़ है। आप सभी लोगों को इसके लिए आगे आना चाहिए ताकि जो बच्चा अच्छे से पढ़ रहा है, जो मेहनत कर रहा है, उसके साथ खिलवाड़ ना हो। क्योंकि देखिए, इसका इफेक्ट होगा क्या कि जो बच्चा पढ़ रहा है और अगर उसके 60 नंबर आ जाते हैं और इस तरह के जो असामाजिक तत्व है जो 92 नंबर ले आते हैं, तो पीछे की सीट जो है कौन खा गया, ये, ये आगे आके अब जो मेहनत कर रहा बच्चा है उसकी सीट इन्होंने खा ली। तो यहाँ पे बिल्कुल ये पेपर रद्द होना चाहिए और दोबारा होना चाहिए और जल्द से जल्द होना चाहिए, लग 2 महीने के अंदर, क्योंकि ये इम्पॉसिबल नहीं है कि ऐसा मतलब आप नहीं करा सकते, आप बिल्कुल करा सकते हैं। आप सेम आप पेपर सेट कीजिए, आप 2-3 महीने में करवा सकते हो, सेम सेंटर आपके पास है, बस आपको पेपर सेट करने हैं। तो मेरा ऐसा मानना है कि पेपर जल्द से जल्द होना चाहिए ताकि जो मेहनत कर रहे हैं 2016 से उनके साथ न्याय हो सके। अब आगे जान लेते हैं इसमें आगे क्या चीज़ें हो रही हैं। तो देखें यहाँ पे है O M R sheet viral होने के केस की पुलिस जांच शुरू, चयन आयोग ने की थी सिफारिश। तो चयन आयोग ने इसकी सिफारिश की है, पुलिस जांच इसमें शुरू हो चुकी है। अब देखिए आगे यहाँ पे क्या है, तो देखिए यहाँ पे अब बताया गया फॉरेस्ट गार्ड भर्ती परीक्षा की O M R sheet social media में वायरल होने की पुलिस जांच शुरू हो गई है। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने पुलिस के साइबर थाने से जांच की सिफारिश की है। इसके साथ ही O M R sheet social media में डालने वाले देहरादून के हरबर्टपुर का निवासी एक अभ्यर्थी सोमवार को खुद आयोग कार्यालय पहुंचा था। दूसरी ओर ओ एम आर सीट को लेकर अभी स्थिति स्पष्ट नहीं है कि ये कैसे वायरल हुई, यानी जो वो मोबाइल फ़ोन वाली जिसमें वो कॉल दिखा रहा है और ओ एम आर सीट दिखा रहा है, उस वाले की अभी कोई स्पष्ट नहीं हुई है। हालांकि ये जो दूसरी जो ओ एम आर सीट है इसमें देखिए नंबर था तो पता लग गया कि किसकी ये ओ एम आर सीट थी, तो वो व्यक्ति खुद ही आयोग आ गया है, उसने बता दिया है अपने बारे में सब कुछ। तो अब आगे जानते हैं, रविवार को परीक्षा खत्म होने के बाद दो O M R sheet social media में वायरल हो गई थी। इससे परीक्षा को गोपनीयता का सवाल उठने लगा। सोमवार को आयोग कार्यालय में विभिन्न संगठनों ने प्रदर्शन किया। उन्होंने परीक्षा स्थगित करने और दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। आयोग के सचिव संतोष बुडेनी ने कहा कि हरबर्टपुर निवासी जसपाल शर्मा ने सोमवार को आयोग कार्यालय पहुंचकर उन्होंने बताया कि उन्होंने परीक्षा खत्म होने के बाद चार बजे यह फोटो मोबाइल से ली थी। तब परीक्षा कक्ष में ओएमआर सीट जमा की जा रही थी। हालांकि सवाल उठ रहा है कि मोबाइल परीक्षा कक्ष तक कैसे चला गया, इस पर आयोग कुछ भी स्पष्ट नहीं कर पाया। तो बिल्कुल कैसे मोबाइल फ़ोन चला गया परीक्षा कक्ष तक, ये बहुत बड़ा सवाल उठता है। यानी कि पूरी सुरक्षा को सेंध करते हुए ये कार्य हुआ है। फिर है जबकि दूसरी ओएमआर सीट को लेकर भी आयोग स्पष्ट नहीं कर पाया है कि यह किस अभ्यर्थी की है और यह कैसे अपलोड कर दी गई। आयोग सचिव ने कहा है कि परीक्षा कक्ष में मोबाइल फ़ोन पर पूरी तरह प्रतिबंध को लेकर सख्त नियम बनाए जाएंगे। इसके लिए जल्द ही आयोग बैठक करेगा। तो बिल्कुल इसके लिए बैठक करनी चाहिए और इस तरह की अप्रिय घटना अगर होती रही तो उत्तराखंड में कोई भर्ती नहीं होगी और ना ही यहाँ पे किसी बेरोजगार बेरोजगार को जॉब मिलेगी, क्योंकि ये भर्ती तो चलती रहेगी। अब पिछले चार साल से चल रही है, अगले चार साल फिर चलेगी, फिर कैंसिल होगा, फिर चलेगी। तो इस और देखिए ऐसा चलता रहेगा फिर दस बारह साल तो एक भर्ती में लगेगा तो भर्ती नहीं हो पाएगी। तो देखिए इसके खिलाफ सबको आगे आना चाहिए। और देखिए क्योंकि जो बच्चा पढ़ रहा है उसके भविष्य के साथ इसमें खिलवाड़ हो रहा है। तो देखिए दोस्तों, पेपर तो कंफर्म है कि दोबारा होगा, क्योंकि ऐसे ही कोई ओ एम आर सीट बाहर निकल के नहीं आती। तो जो मेहनत कर रहे हैं आप मेहनत कीजिए, ताकि अगर दोबारा पेपर होता है और इस बार अगर आपका पेपर गलत हुआ था, ख़राब हो गया था क्योंकि पेपर थोड़ा टफ था, तो आपके पास एक और मौका है अपने आप को साबित करने के लिए। तो आप अभी से लग जाइए मेहनत पे और ये पेपर कंफर्म है कि दोबारा होगा। तब तक के लिए दोस्तों बस इतना ही, धन्यवाद।